Hello guys, welcome to Mission Study. Guys, आज के इस वीडियो में हम कठोपनिषद के बारे में बात करेंगे। कठोपनिषद जो है कृष्ण यजुर्वेद का अंतिम भाग का अंतिम अध्याय है। कठोपनिषद एक बहुत बड़ा उपनिषद है जिसमें प्रथम व द्वितीय दो अध्याय हैं और प्रत्येक अध्याय में तीन तीन वल्लियां हैं। कठोपनिषद में कुल छह वल्लियां हैं। चूँकि कठोपनिषद अपने आप में बहुत विस्तृत ग्रंथ है, इसलिए हम इसे सेक्शंस में करवाएंगे। सो गाइस, आज हम प्रथम अध्याय के तृतीय वल्ली के श्लोक देखेंगे। आज हम तृतीय वल्ली के श्लोक पढ़ेंगे, एक से दस तक के हम श्लोक पढ़ेंगे आज। So guys, let's start video. Video शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारे YouTube channel Mission Study को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर कर लीजिए and don't forget to press the bell icon. So guys, let's start video. पहला श्लोक है, ऋतम पिबंतो सुकृतस्य लोके गुहां प्रविष्टो परमे परार्धे छाया तपो ब्रह्मा विदो वदंती पंचागरियो ये चैत्रनाचिकेता। इसका अर्थ देख लेंगे। ब्रह्मवेता लोग कहते हैं कि शरीर में बुद्धि रूप गुहा के भीतर प्रकृष्ट ब्रह्म स्थान में प्रविष्ट हुए अपने कर्म फल को भोगने वाले छाया और घाम के समान परस्पर विलक्षण दो तत्व हैं। यही बात जिन्होंने तीन बार नचिकेता अग्नि का चयन किया है वे पंचाग्नि की उपासना करने वाले भी कहते हैं। जैसे कि श्लोक में कहा गया, ऋतम पिबंतो सुकृतस्य लोके गुहां प्रविष्टो परमे परार्थे छाया तपो ब्रह्मा विदो वदंती। एक बार इस तीन लाइनों का अर्थ करेंगे। ब्रह्मावेता लोग कहते हैं, ब्रह्माविदो वदंती, ब्रह्मावेता जो लोग हैं वो कहते हैं, ऋतम पिबंतो सकृतस्य लोके गुहां प्रविष्टो परमे परार्थे छाया तपो, शरीर में बुद्धि रूप गुहा के भीतर, गुहां प्रविष्टो गुहा के भीतर, गुहा में प्रविष्ट, ब्रह्मस्थान में प्रविष्ट हुए अपने परमे कर्म फल को परार्थे भोगने वाले, छाया तपो छाया और तप घाम के समान परस्पर विलक्षण दो तत्व हैं। पिबंतो सुकृतस्य लोके, जो परस्पर दो विलक्षण दो तत्व हैं। पंचाग्रियो ये च त्रिनाचिकेता, यही बात जिन्होंने तीन बार त्रिनाचिकेता नचिकेता अग्नि चयन किया है वे पंचाग्नि उपासना करने वाले भी कहते हैं। पंचरागयो ये च पंचाग्नि उपासना करने वाले भी कहते हैं। त्रिनाचिकेता, नचिकेता ने तीन बार जिस नचिकेता अग्नि का चयन किया है उसके बारे में पंचाग्नि की उपासना करने वाले भी कहते हैं।
दूसरा श्लोक है, यह सेतुरी जाननाम अक्षरम ब्रह्मा यत् परम अभयम तितिशताम पारम नचिकेताम शके मही। इसका अर्थ देख लेंगे, जो यजन करने वालों के लिए सेतु के समान है उस नचिकेता अग्नि को तथा जो भय शून्य है और संसार को पार करने की इच्छा वालों का परम आश्चर्य सॉरी आश्चर्य है आशय है, यह सॉरी उस अक्षर ब्रह्मा को जानने में हम समर्थ हों। जैसा कि कहा गया है श्लोक में, यह सेतुरी जाननाम अक्षरम ब्रह्मा यत् परम, जो यजन करने वालों के लिए सेतु के समान है। राम सेतु तो आपने उसी तरह सेतु है, सेतु के समान है। अब जो यजन करने वाले हैं वे उनके लिए सेतु के समान है। उस नचिकेता अग्नि को ब्रह्मा यत् परम अभयम तितिशताम पारम नचिकेताम शके मही। अब उस नचिकेता अग्नि को तीन बार नचिकेता अग्नि का चयन किया गया था, तो उस नचिकेता अग्नि का तथा जो अभयम भय शून्य और तितिशताम पारम संसार को पार कर, यहाँ तितिशताम पारम का अर्थ होगा संसार को पार कर, नचिकेताम शके मही संसार को पार करने की इच्छा वालों वालों का परम आश्चर्य है, आशय है। उस अक्षर ब्रह्मा को जानने में हम समर्थ हों। तीसरा श्लोक है, आत्मानं रथिनं वृद्धि विधि शरीरम रथमेव तु बुद्धिं तु सारथिं विधि मन प्रग्रहमेव च। इसका अर्थ देखेंगे, आत्मानं रथिनं विधि शरीरम रथमेव तु, अर्थात तू आत्मा को रथी जान, शरीर को रथ समझ। आत्मानं रथिन आत्मा को रथ समझ, रथी जान, विधि शरीरम रथमेव शरीर को रथ समझ। बुद्धिम तु सारथिम विधि मन प्रग्रहमेव च, बुद्धि को सारथी जान और मन को लगाम समझ। ये उदाहरण लिया गया है कि आत्मा को रथी जान और शरीर को रथ समझ। रथी जो रथ को दौड़ाता है वो आत्मा को मान और शरीर को मान रथ समझ, और बुद्धि को सारथी मान ले और मन को लगाम समझने वाला मान ले। कहा गया कि आत्मानम रथिनम विधि शरीरम रथमेव तु बुद्धिम तु सारथिम विधि मन प्रग्रहमेव च। तू आत्मा को रथी जान, शरीर को रथ समझ, बुद्धि को सारथी जान और मन को लगाम समझ। चौथा श्लोक है, इंद्रियाणि हयानु who विषयास्तस्यु गोचरान आत्मेन्द्रिय मनोयुक्तम भोक्ते तयाहु मनीषिण। इसका अर्थ देख लेंगे, विवेकी पुरुष इंद्रियों को घोड़े बतलाते हैं तथा उनके घोड़े रूप से कल्पना किए जाने पर विषयों को उनके मार्ग बतलाते हैं और शरीर, इंद्रिय एवं मन से युक्त आत्मा को भोक्ता कहते हैं। अब इसका अर्थ देख लेंगे। इंद्रियाणि हयाना हु विषयास्तेषु गोचरान, गोचरान मार्ग बतलाते हैं। तो इंद्रियाणि हयानु विषयास्तेषु गोचरान, विवेकी पुरुष इंद्रियों को घोड़े बतलाता है। हयाना का मतलब होगा घोड़े, इंद्रियाणि इंद्रियों को, हयाना घोड़े, विषयास्तेषु बतलाते हैं तथा उनके घोड़े रूप में कल्पना किए जाने पर विषयों को उनके मार्ग बतलाते हैं। गोचरान मार्ग बतलाते हैं, उनके घोड़े रूप से कल्पना किए जाने पर विषयों को उनके मार्ग बतलाते हैं। आत्मेंद्रिय मनोयुक्तम भोक्ते तया हूँ मनीषिण, और शरीर, इंद्रिय एवं मन से युक्त आत्मा को भोक्ता कहते हैं। भोक्ते भोक्ता तयानु मनीषिण कहते हैं आत्मे इंद्रिय मनोयुक्त, शरीर, इंद्रिय एवं मन से युक्त आत्मा को भोक्ता कहते हैं। पांचवा श्लोक है यस्तु विज्ञान वान्भवत्ययुक्तेन मनसा सदा तस्येन्द्रियाण्वश्यानि दृष्टा सवा इव सारथि। इसका अर्थ देख लेंगे। किंतु जो बुद्धि रूप सारथी सर्वदा अविवेकी एवं असंयमित से युक्त होता है, उसके अधीन इंद्रियां इसी प्रकार नहीं रहती जैसे सारथी के अधीन दुष्ट घोड़े। कहा गया जैसे यशत्व विज्ञान वान भवत्य युक्तेन मनसा सदा, किंतु जो बुद्धि रूप सारथी सर्वदा अविवेकी एवं असंयत चित्त से युक्त होता है, मनसा सदा युक्त होता है, तस्येन्द्रियाण्वश्यानि दृष्टा स्व इव सारथि, उसके अधीन इंद्रियां उसी प्रकार नहीं रहती जैसे सारथी के अधीन दुष्ट घोड़े रहते हैं। दृष्टा सवा दुष्ट घोड़े, इव सारथी, सारथी के साथ, तस्येन्द्रियाणि वश्यानि, उसके अधीन इंद्रियां उसी प्रकार नहीं रहती। इंद्रियां जो है मन के अधीन नहीं रहती, उसी प्रकार सारथी के अधीन दुष्ट घोड़े नहीं रहते। छठा श्लोक है यस्तु विज्ञान, रिपीट हुआ शायद, सॉरी गाइस ये श्लोक रिपीट हुआ है।
सातवां श्लोक है, यस्तु विज्ञान भवन मनशक सदा शुचि न श तत्पदम मा प्रोति संसारम चादि गच्छति। इसका अर्थ देखेंगे, किंतु जो अविज्ञानवान अनिगृहित तचित और सदा अपवित्र रहने वाला होता है वह उस पद को प्राप्त नहीं कर सकता, प्रत्युत संसार को ही प्राप्त होता है। एक बार फिर से देखेंगे इसको, यस्तुवे विज्ञान वान भव्यत्य मन यस्तक सदा सूची, किंतु जो अविज्ञानवान विज्ञानवान अविज्ञानवान अनिगृहित चित्त और सदा सदा सूची, सूची का मतलब होगा पवित्र, सॉरी अपवित्र, तो सदा सूची सदा अपवित्र न श तत्पद्मा प्रोति संसारम चादि गच्छति, वह उस पद को पद्मा प्रोति पद को प्राप्त संसारम संसार को चादि गच्छति प्रत्युत ही प्राप्त होता है। कहा गया है कि जिससे कि जो किंतु जो अविज्ञानवान अनिगृहित चित्त और सदा अपवित्र रहने वाला है वह उस पद को प्राप्त नहीं कर सकता, लेकिन प्रत्युत संसार को ही प्राप्त होता है। आठवां श्लोक है, यस्तु विज्ञान वान भवति समनस्क सदा सूची स तु तत्पदमा प्रोति यस्माद् भूयो न जायते। इसका अर्थ देखेंगे, किंतु जो विज्ञानवान संयत चित्त और सदा पवित्र रहने वाला होता है वह तो उस पद को प्राप्त कर लेता है जहां से वह फिर उत्पन्न नहीं होता। कहा गया है कि श्लोक में यस्तु विज्ञानवान भवति, जो विज्ञानवान समंस संयत चित्त सदा सूची और सदा पवित्र रहने वाला होता है, स तु वह तो तत्पदम प्राप्नोति उस पद को प्राप्त कर लेता है, यस्मात् भूयो न जायते जहां से वह फिर उत्पन्न न जायते उत्पन्न नहीं होता। नौवां श्लोक है, विज्ञान सारथी यस्तु मनः प्रगह वानर वात्र सो अधुवन पारमा प्रोति तदिष्णु परम पदम। इसका अर्थ देख लेंगे, जो मनुष्य विवेक युक्त सारथी बुद्धि सारथी से युक्त और मन को वश में रखने वाला होता है वह संसार मार्ग से पार होकर उस विष्णु व्यापक परमात्मा के परम पद को प्राप्त कर लेता है। विज्ञानवान सारथी यस्तु मन है प्रगह वानर।
मात्रा है। जो मनुष्य विवेक युक्त बुद्धि सारथी से युक्त और मन को वश में रखने वाला होता है, I mean इंद्रियों को जो संयम रखने वाला होता है, वह संसार मार्ग से पार होकर उस विष्णु, विष्णु का मतलब होगा व्यापक परमात्मा के परम पद को प्राप्त कर लेता है। एक बार फिर से देखेंगे, जो मनुष्य विवेक युक्त बुद्धि सारथी से युक्त और मन को वश में रखने वाला होता है, सो अधवम पारमा प्रोति तजिष्णु परम पदम। सो अधव, वह संसार मार्ग से पारमा प्रोति पार होकर तदिष्णु त विष्णु, वह उस विष्णु को परम पदम के परम पद को प्राप्त कर लेता है। दसवां श्लोक है, इंद्रियेभ्य पराहार्था अर्थेभ्यश्च परम मन है, मन सस्तु परा बुद्धि बुद्धेरात्मा महान पर। इसका अर्थ देखेंगे, इंद्रियों की अपेक्षा उनके विषय श्रेष्ठ है, विषयों से मन उत्कृष्ट है, मन से बुद्धि पर है और बुद्धि से भी महान आत्मा महतत्व उत्कृष्ट है। इंद्रियेभ्य पराहार्था अर्थेभ्यश्च परम मन है, इंद्रियों की अपेक्षा उनके विषय श्रेष्ठ हैं, विषयों से मन उत्कृष्ट है। मन सस्तु परा बुद्धि बुद्धिरात्मा महान पर है, मन से बुद्धि पर है और बुद्धि से महान आत्मा महतत्व उत्कृष्ट है। यमराज जो है वो नचिकेता को कहते हैं कि बुद्धि से, जैसे कि इंद्रियों की अपेक्षा उनके विषय श्रेष्ठ होते हैं और विषयों से मन जो है उत्कृष्ट होता है और मन से बुद्धि और बुद्धि से आत्मा। आत्मा के विषय में कहना है कहना है कि इंद्रियेभ्य पराहार्थ अर्थेभ्यश्च परम मन, इंद्रियों की अपेक्षा उनके विषय श्रेष्ठ हैं। अब इंद्रियों की जगह उनके विषय श्रेष्ठ हैं और विषयों से भी मन उत्कृष्ट है और मन से बुद्धि, बुद्धि से आत्मा जो है वो अधिक उत्कृष्ट है, महत्व है। एक बार छठा श्लोक और देखेंगे। सॉरी गाइस, छठा श्लोक अलग है, उसको भी कर लेते हैं एक बार। यस्तु विज्ञानवान भवति युक्तेन मनसा सदा तस्येन्द्राणि वश्यानि सदस्वा इव सारथे। इसका अर्थ देखेंगे, परंतु जो बुद्धि रूप सारथी कुशल और सर्वदा समाहित चित्त रहता है, उसके अधीन इंद्रियां इस प्रकार रहती हैं जैसे सारथी के अधीन अच्छे घोड़े। यस्तु विज्ञानवान भवति युक्तेन मनसा सदा, परंतु जो बुद्धि रूप जो सारथी है, विज्ञान मनसा सदा कुशल और सर्वदा समाहित चित्त रहता है, तस्येन्द्राणि वश्यानि सदस्वा एव सारथे, उसके अधीन तस्येन्द्राणि उसके अधीन इंद्रियां वश्यानि वश में रहती हैं, सदस्वा एव सारथे, जैसे सारथी के अधीन अच्छे घोड़े रहते हैं।
गाइस, इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट होता है। Thanks for watching.